हलो एप्रीपन वेल्कम बैक तो मैं यूटीब चैनल योनी क्लासे जैसे कि आप सभी को पता है कि स्कूल ओफ स्पेशलाइज एक्सिलेंस जो है उन्हों यानि की SOSC ने अपने 11th क्लास के फॉर्म्स निकाल चुका है और सर्कुलर भी निकाल दिया था और हमने सीट्स के बारे में तो सब कुछ बात करी ली थी एक अपनी सेपरेट वीडियो में कि आपके टोटल कितनी सीट्स है और क्लास 11th 2023-24 तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं चाहूंगे कि आप उस वीडियो को चेक कर लेना ठीक है आज हम बात करने वाले हैं कि आपका जो exam है वो कब होगा यानि कि आपका जो exam है वो किस month में होगा किस week में होगा और हम लगबग अंदाजा लगा सकते हैं कि वो किस date पर होगा जो date का अंदाज है वो मैं only assuming यानि कि expected date मैं आपको कह सकती हूँ लेकिन यहाँ पर जो week है और जो month है वो SOSC ने पूरा पूरा बताया हुआ है अपने circular में और यह जो आप circular देख रहे हैं यह इन्होंने निकाला था 12 जून 2023 को ठीक है तो मैं आपको अभी बता देती हूँ कि आपका जो exam है SOSC का जो आपके domain है STEM, Humanities और आपका SBS यानि की AFPSC मिसको बोल सकते हैं इन दीनों का ही exam आपका किस week में होगा ओके तो मैं आपको आज ही बताने वाली हूँ तो सबसे पहले हम यहाँ पर मैं आपको read करके बता देती हूँ The admission in ASOSC shall be on the basis of an aptitude test to be conducted at these 13 और its nearby school in the second week of July 2023 इन्होंने हमें बोला हुआ है कि जो आपका SOSC में जो आपका admission के लिए entrance exam होगा, basically जो आपके 13 schools के list आपको दी हुई है चाहे तो उनमें होगा, चाहे उनके nearby किसी school में होगा यानि कि जो उनके आसपास के schools होगे, उनमें आपका जो exam है कंडक्ट कराया जाएगा और आपका जो exam है वो July की second week में कंडक्ट कराया जा सकता है, फिर उसके possibilities है कि July की second week में वो कंडक्ट कराया जा सकता है और मेरे ख्याल से जो बचे मुझे मतलब पहले से follow करते हैं उनको ये चीज पता होगी और जो regular basis पर वीडियो देखते हैं उनको ये चीज पता होगी कि मैंने already अपनी पहली एक separate वीडियो में बताया हुआ था कि आपका exam basically कब होगा क्योंकि हमने पूरा analyze किया था कि अगर आपके 27 June जो है last date है online form application के लिए fill करने के लिए तो उस महीने में आने की June के मन्त में तो किसी भी हालात में आपका exam नहीं हो सकता था और बारी आती थी फिर July की right क्योंकि आपका जो अगस्त है उसमें तो आपका मैं कह सकती हूँ कि admission process अब कुछ start हो चुका होगा in fact आपके classes भी start हो सकती है ऐसा हम मान के चल रहे है right तो आपका जो exam है वो इन्होंने साफ कर दिया है कि वो second week of July में होगा ठीक है आप जो July में second week इन्होंने कहा है तो मैं date अगर हम अंदाजा लगाएं तो मेरे ख्याल से आपका 10 July जो है उससे पहले या फिर उसके बाद 10 July के बाद तो आपके exam ज़रूर ही हो जाएंगे और ऐसी भी chances है कि 10 July से पहले आपका किसी domain का exam हो ऐसा भी chance है बट most probably ऐसा होता है कि आपका जब जो entrance exam की date होती है फिर वो लगातार होती है जैसे कि पहले मानो किसी भी domain का है मानो domain A का पहले है फिर B का है फिर C का है तो बिलकुल लगातार होगा किसी भी दिन की कोई चुटी नहीं होगी सिवाए संडे को कभी-कभी संडे को भी exam होता है बट कभी-कभी नहीं होता है तो आप सभी यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको अपनी preparation कितने अच्छे से कर लेनी है क्योंकि हमारे पास जादा time नहीं है और अगर आप सभी चाहते हैं कि मैं आपके लिए 20-day strategy जो है वो बनाऊं तो last 20-day strategy में अगर आपके लिए वीडियो आप चाहते हैं तो आप मुझे comment करके बताओ कि हम किस तरीके से अपना revision कर सकते हैं syllabus का सब कुछ मैं आपको बताऊंगी तो उसके लिए आपको एक चोटा सा काम करना है comment box में comment करना है कि आपको last 20-day के strategy चाहिए या फिर नहीं क्योंकि अगर आपके demand होगी तो ही मैं बनाऊंगी बना नहीं बनाऊंगी तो मुझे ऐसा लगेगा कि आपको नहीं चाहिए SOSC में उसको पता चल सकें कि उसका जो exam है वो किस month में और किस week में conduct कराया जा सकता है और SOSC basically जो SOSC है उसमें entrance exam अगर आप सभी को देना है और clear करना है तो अपनी preparation बहुत जोरो शोरो से करनी चाहिए क्योंकि मेरे ख्याल से बहुत सारे बच्चों ने form fill किया होगा क्योंकि अब जो इस साल ninth class के exams हुए थे तो उसमें total में अगर around आपका जो one lakh students है उन्होंने exam fill किया था यान कि form fill किया था अपना और exam देने मेरे ख्याल से आपके 90,000 students तो गई होंगे 90 ने तो 80,000 तो गई होंगे और आप सब भी देख सकते कि seats कितनी ही कम थी और 11th class के रहे तो और भी कम seats है हाला कि competition भी कम ही होता है लेकिन आपका competition इतना भी कम नहीं है कि आप अपने हाथ पर हाथ रखके बैठ सकें और ये सोचे कि हमारा तो ऐसे ही आ जाएगा ऐसे नहीं आएगा आपको अपने preparation करनी है और आपकी जानकारी के लिए बता दू कि मैंने जो आपकी stem है उसके PCM और PCB की जो series है MCQ series वो मैंने start कर दी है तो आप सभी जाके उसे check out कर सकती है reasoning जो है already हमारे चैनल पर कराई हुई है आपको यह नहीं सोचना है कि वो class 9 के लिए आपको अपने लिए मानकर उसे करना है क्योंकि मैंने उसमें बहुत सारी important चीज़े बताई है and कम से कम आपका base जो है वो तो clear हो सकेगा और अगर आप उस video को देखोगे उन videos को और उन पर comments करोगे तो ही मैं आपके लिए reasoning की एक जो new series है उसको start करूँगी तो अब मिलेंगे एक new video के साथ अब तके लिए unique classes का नारा है S.O.S.E. हमारा है इसको आप comment box में लिख सकते हैं Thank you so much for watching this video, stay tuned